Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, अगर आपका कोई Mobikwik Account है जिसे कि आप यूज़ नहीं करते हैं और आपको उस अकाउंट को डिलीट करना है तो आज का वीडियो आपके लिए है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स और देखते हैं कैसे आप अपना Mobikwik Account आसानी से डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने मोबीक्विक ऐप को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद आपको टॉप लेफ्ट कॉर्नर में एक रोबोट का आइकॉन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको देखिए टॉप राइट कॉर्नर में एक हेल्प का बटन दिख रहा होगा, हेल्प ऑप्शन है, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हेल्प एंड सपोर्ट का सेक्शन ओपन हो जाएगा। तो आपको ऊपर से थर्ड ऑप्शन पे क्लिक करना है जो कि है my account and KYC. इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो आपको यहाँ पे अकाउंट डीएक्टिवेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे। तो आपको सबसे ऊपर वाले ऑप्शन में क्लिक करना है जो कि है close my account with MobiKwik. इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह का मैसेज आ जाएगा जिसमें लिखा हुआ है, मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि we are sorry to see you go. अगर आप अपना अकाउंट यहाँ पे डिलीट करना चाहते हैं, डीएक्टिवेट करना चाहते हैं, तो आपको नीचे नो बटन पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे seven to ten working days में आपका अकाउंट जो है वो डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आपको नीचे दो ऑप्शन दिख रहे होंगे जो कि है येस thanks and no. तो आपको नो पे क्लिक करना है। नो पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको नीचे एक मैसेज टाइप करना है, टाइप अ क्वेरी वाले बॉक्स में, जहां आपको टाइप कर देना है कि आप अपना Mobikwik Account क्यों क्लोज करना चाहते हैं, डीएक्टिवेट करना चाहते हैं। इसको टाइप करने के बाद आपको सिंपली इसे सेंड कर देना है। सेंड कर देता हूं मैं। यहाँ देखिए मैंने मैसेज को टाइप कर दिया है। सेंड करने के बाद एक यहाँ पे टिकट जनरेट हो जाएगा। टिकट का मतलब होता है कि आपका एक रिक्वेस्ट, अ, यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। नीचे आप टिकट आईडी भी देख सकते हैं, ठीक है, उससे आप नोट कर ले सकते हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको कुछ समय के लिए वेट करना होगा, कुछ घंटों के लिए वेट करना होगा। हो सकता है कि कुछ घंटों के बाद या नेक्स्ट डे आपको यहाँ एक रिप्लाई आ जाएगा कुछ इस तरह से। तो देखिए मैंने यहाँ पे नेक्स्ट डे मुझे एक रिप्लाई आया है जो कि मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ। तो इस रिप्लाई में लिखा हुआ है कि, आ, जो हम अपना Mobikwik Account क्लोज कर रहे हैं तो फाइनल हमें एक रिप्लाई नीचे करना होगा और उसके बाद हमारा जो अकाउंट है वो डिलीट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे नीचे हमें मैसेज टाइप कर देना है टाइप अ क्वेरी में, और इसमें आपको लिख देना है कि I finally want to delete my Mobikwik account. हम अपने Mobikwik Account को डिलीट करना चाहते हैं, हमें इसे कंटिन्यू नहीं करना है। तो नीचे टाइप अ क्वेरी वाले बॉक्स में हमें टाइप कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। टाइप करने के बाद इसे हमें सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद आपको यहाँ पे और कुछ नहीं करना है, आपको वेट करना होगा और आपका जो Mobikwik Account है वो डिलीट हो जाएगा। हो सकता है कि कस्टमर केयर से आपको फ़ोन आए, मोबीक्विक कस्टमर केयर से, तो अभी देखिए मैं यहाँ पे आपको कुछ घंटे बाद का आपको स्क्रीन दिखा रहा हूँ। तो मेरा जो Mobikwik Account है वो डिलीट हो गया है और वो ऑटोमेटिकली लॉग आउट भी हो गया है। तो फ्रेंड्स, इस प्रोसेस को फॉलो करके आप भी चाहे तो अपने Mobikwik Account को डिलीट कर सकते हैं अगर आप उसे इन फ्यूचर यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को एंड करते हैं। आशा करता हूं कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। अगर यूज़फुल रहा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।